हमारे जब मुस्लिम लड़की आती है हम काटते क्या उनको? हम शादी करके लेके आते हैं, हम काटते क्या उनको मुस्लिम लड़कियों को? बहू मोमडन लड़की लेके आया हूँ, ठीक
लड़की लेके आए। जय श्री राम।
ऊपर और क्या लोगे? हमारे भी एक किताब है, अब हमने बनाई है वो किताब, इनमें लिख रखा है को जितना जल्दी हो उतना जल्दी काटो। लव जिहाद का और इससे ऊपर और क्या लोगे? लव जिहाद का मामला नहीं है क्या? जब काट डाला 35 टुकड़े हो चुके हैं, और इससे ऊपर और क्या लव जिहाद का लोगे?
देखिए, श्रद्धा सुर्खियों में चल रही है इस वक्त। कह रहे हैं, कुछ लोग कह रहे हैं कि श्रद्धा लिव इन में नहीं रहती तो मरती नहीं, तो वहीं कुछ कह रहे हैं कि लव जिहाद नहीं माना जाएगा। कुछ जो अभी महिला यहाँ पे थी वो कह रही हैं कि लव जिहाद नहीं है, लड़का और लड़की है इसलिए ये गलत है।
तो लव जिहाद नहीं है तो क्यों फिर मुस्लिम लोग हिंदू नाम रख के लड़कियों को फंसा लेते हैं? सबसे बड़ी चीज़ तो ये, सबसे बड़ा सबूत है कि लव जिहाद है, नहीं तो क्या नाम बदलने की ज़रूरत है उनको? क्या उनको अपने धर्म पे शर्म आती है जो अपना नाम बदल रहे हैं? सबसे बड़ी चीज़ ये है, कौन सी शर्म की बात है जो अपना नाम बदलने की ज़रूरत आ जाती है उनको? और नाम बदलना है तो अपने धर्म से हटके दूसरे के धर्म का नाम क्यों रख लेते हैं? सबसे बड़ी दिक्कत तो ये है ना।
लेकिन आफ्ताब मुद्दे इस केस की अगर मैं बात करूं, आफ्ताब ने ना नाम बदला ना श्रद्धा का नाम बदला गया, दोनों मुंबई से भागकर दिल्ली आ गए।
मैं जो बताना चाह रहा हूँ, मैडम ने बोला लव जिहाद एग्जिस्ट नहीं करता है, तो उसका जवाब ये है तो फिर वो नाम क्यों बदल लेते हैं?
हाँ
लव जिहाद तो है, इसका सबूत वो खुद देते हैं अपना नाम बदल के। सबसे बड़ा धोखा तो यहाँ है।
हाँ। अच्छा, अगर मैं श्रद्धा हत्याकांड की बात करूं, क्या लग रहा है कि क्या आने वाले दिनों में लव जिहाद रुक जाएगा या ऐसे ही 3 केस देखिए अभी सामने आ चुके हैं श्रद्धा के बाद, लगता है कि आने वाले दिनों में ये लव जिहाद रुक जाएगा?
अगर एक सख्त कार्रवाई की जाए जो एक एग्जाम्पल बन सके पब्लिक के लिए, तो लव जिहाद रुक भी सकता है। और रुकना केवल ये नहीं है कि एक केवल गवर्नमेंट एक एक्शन ले लेगी आफ्ताब के खिलाफ तो रुक जाएगा। क्या हमारी पब्लिक की, हमारे समाज की जिम्मेदारी नहीं है इसके खिलाफ? अगर हमें दिख रहा है कि ये बंदा हमारी बहन बेटी के साथ आज अगर साथ में चिपट के घूम रहा है तो कल ये कुछ भी कर सकता है ना। अगर हमें दिख रहा है वो हमारे धर्म से बिलोंग नहीं करता या उसकी इंक्वायरी की जाए, तो क्या हमारे समाज के लोग भी तो साथ दे सकते हैं? क्या केवल पुलिस है वो एक एक बंदे के पीछे घूमती रहे, ये भी पॉसिबल नहीं है।
भाई वो अपने माँ बाप के खिलाफ वो तो अपने माँ बाप के खिलाफ भी चली गई।
जी।
हम तो नॉर्मल आदमी को क्या सुनेगी वो?
क्या उसका रास्ता उसकी हत्या कर देना है?
नहीं नहीं, गलती तो लड़की की भी है, वो क्यों गई किसी लड़के के पीछे? अपने माँ बाप को छोड़ना अच्छा है, मतलब अपने माँ बाप का छोड़ना जिन्होंने उनका पाला पोसा, बचपन से बड़ा करा, वो किसी एक नए लड़के के लिए जो आप कह रहे हो लव जिहाद, उसके लिए अपना घर छोड़ना अच्छा।
नहीं नहीं, मतलब एक सेकंड सर, आप बोलने का मतलब है कि जो लड़की अपने माँ बाप के खिलाफ चली जाए उसको कोई भी मुसलमान लड़का टुकड़ों में काट के जंगल में फेंक दे, ये सही है?
हम यूं मारना बेकार है, मारना बेकार है
भाई शर्म आनी चाहिए। ये भाई वो है जो अभी डिबेट चल रही थी तो पीछे खड़ा होके बोला था भाई उसको हिंदू लड़की मिल गई, हमारे पास तो कोई नहीं है। ऐसे बंदे से डिबेट लोगे तो ये ऐसे ही जवाब देगा।
भाई,
भाई से पूछो भाई ने बोला या नहीं बोला।
जी, बोला था या नहीं? बोला था या नहीं? हाँ या ना? बोला था या नहीं जो ये कह रहे हैं?
क्या लड़की तो है ही नहीं, हम तो सिंगल, हम तो सिंगल है भाई।
अच्छा, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम अमन, अमन सैनी।
अमन, पूरा नाम?
सैनी जी ये बताइए, चलिए उसने माँ बाप की बात नहीं मानी तो क्या उसका, हाँ
नहीं नहीं, लड़के की भी गलती, फांसी दो ना, गोली मारो लड़के को, लड़के गोली मारो सड़क पे, बताओ सीपी में लाओ, गोली मारो उसको। गलती लड़के की है, उसने मारा, ठीक है, लड़की की भी तो लड़की क्यों गई? लव जिहाद किसी मुस्लिम लड़की, चलो कहीं आप कह रहे हो हिंदू मुस्लिम कर रहे हो, ठीक है, कर रहे हो ना आप, लव जिहाद बोल रहे हो ना आप।
कौन हिंदू मुस्लिम कर रहा है? कौन कर रहा है?
अच्छा, मैं एक बात पूछता हूँ,
तो लव जिहाद नहीं है? नहीं एक मिनट, नहीं आपने बोला कि मैं हिंदू मुस्लिम कर रही हूँ, तो ये लव जिहाद नहीं है, हाँ या ना?
लव जिहाद मेरे को नहीं पता, लव जिहाद का मतलब ही नहीं पता मेरे को, तो भी मतलब नहीं पता।
जी
मैं आपको बता रहा हूँ, आपने कितनी बार सुना किसी हिंदू लड़के ने मुस्लिम लड़की के टुकड़े करके डाल दिए?
करूंगा।
आपने कितनी बार सुना कि किसी हिंदू लड़के ने नाम बदल के मुस्लिम लड़की को फंसा लिया?
जी।
आपने कितनी बार सुना किसी हिंदू लड़के ने किसी मुस्लिम लड़की को जबरदस्ती धर्मांतरण कराया?
जी।
नहीं होता। केवल क्यों हर बार मुस्लिम धर्म से ये होता है? यानी लव जिहाद है
जवाब।
अरे लड़के की भी गलती है भाई,
नहीं, लव जिहाद वाली बात बोल रहे थे, उसका जवाब दो।
हाँ
मैंने आपको 3 पॉइंट पूछे, तीनों पॉइंट का जवाब दो।
आपको कैसे पता उस लड़के ने लव, आपको कैसे पता लड़के ने लव जिहाद करा? उसका नाम ही यही हो, लड़की को वैसे प्यार हो गया उससे, बिना उसके प्यार हो गया हो, बिना लव जिहाद के जरूर है।
नहीं तो एक बात बताओ, हर बार क्यों मुस्लिम लड़का और हिंदू लड़की, बस इसका जवाब दो।
अरे ये कह रहे हैं,
हर बार यही क्यों?
जी।
क्यों कोई नया पैटर्न नहीं?
ये लड़की से पूछो ना, लड़की जाती उसके पीछे, हम तो नहीं जाते लड़के, हम तो।
अच्छा, मतलब ये उस मानसिकता वाले इंसान है, लड़की की गलती हो सकती है, लड़के की गलती नहीं हो सकती। ये उस मानसिकता वाले इंसान है भाई, उस मानसिकता वाले से क्या पूछोगे?
सुनो सुनो भाई, सुनो सुनो, देखो सुनो, मैं हूँ कॉलेज स्टूडेंट, ठीक है।
माइक तो छोड़िए, हाथ क्यों कांप रहे हैं आपके?
अरे कहाँ नहीं रहे यार, थोड़ा ना ठंड लग रही है, ठंड लग रही है।
भाई को ठंड लग रही होगी थोड़ी,
नहीं नहीं यार, मैं थोड़ा ना
हाँ जवाब जवाब।
कूल बड़ी
मैं देखो सुनो, मैं हूँ कॉलेज का स्टूडेंट, ठीक है। कॉलेज में हर तरह के लड़के लड़के होते हैं, कोई हिंदू, मतलब हिंदू लड़की भी लड़के से करती है, मतलब मुसलमान से, और मुसलमान भी होते हैं। मैं तो यूँ कह रहा हूँ भाई, लड़की गलती है, लड़की क्यों गई मुसलमान के पास? हम जैसे लड़के हिंदू भी तो सिंगल है, हमारे पास आ जाओ।
चलिए एक सवाल, एक सवाल, एक सवाल सुनिए तो, सुन लीजिए, सुनिए ना, प्यार चाहे हिंदू करे चाहे, सुन लीजिए मेरा सवाल, मेरा सवाल सुन लीजिए।
शर्मी वाली
मैं कह रहा हूँ
अरे
क्या बोलूं
प्यार क्यों करा है,
मेरा सवाल तो सुन लीजिए, सवाल सुनिए। आप कह रहे हैं चाहे हिंदू लड़की मुस्लिम लड़के से प्यार करे, चाहे मुस्लिम लड़का हिंदू लड़की से प्यार करे, प्यार प्यार होता है। तो ये कैसा प्यार है कि 35 टुकड़े कर दिए लड़की के?
प्यार प्यार होता है। फिर लड़के को सजा दो ना भाई, लड़के को सजा दो, ऐसे कैमरा लेके आने से थोड़ी हो जाएगा कोई बात।
इससे कुछ नहीं होगा, कुछ नहीं होगा, माइक कैमरे से कुछ नहीं होता।
लड़के को सजा दो। हमसे क्यों पूछो, पूरे उससे पूछो कि भाई
नहीं, मैंने तो आपको नहीं बुलाया, मैंने तो आपको नहीं बुलाया।
ने ये नहीं बोला कि इनके ये करने से कुछ नहीं होगा, कैमरे पे और न्यूज़ पे होता है।
भाई ठीक है
भाई मैं कूल हूँ, तू बोल रहा है कि कुछ नहीं होता, मैं गर्म होऊंगा तो तू खड़ा नहीं मिलेगा।
भाई, सबसे यूं करवाओ आप डिबेट मत करवाओ। आप
नहीं, डिबेट तो हम करा ही नहीं रहे हैं, आप ही खुद आए, मैंने तो आपको बुलाया नहीं।
सर कह रहे हैं डिबेट करने,
नहीं, आप कह रहे हैं ना, आपने मुझे बुलाया।
मैं तो अपना पॉइंट ऑफ व्यू दे रहा हूँ, मैं तो भाई, मैं तो पॉइंट ऑफ व्यू दे रहा हूँ अपना।
ये बताइए कि क्या आने वाले समय में लग रहा है कि ऐसी और हत्याएं हो सकती है, ऐसे और मामले हो सकते हैं?
अगर हमारा समाज जागरूक नहीं हो और अगर सख्त कार्रवाई हो के कानून नहीं लाया जाएगा तो ऐसी बहुत हो नहीं सकता और ज़्यादा होंगी।
होंगी।
होंगी अगर अभी भी कानून नहीं लाया गया और कार्रवाई नहीं की गई तो, और स्पेशली ऐसी मानसिकता वाले इंसान रहे तो और ज़्यादा होगी। सबसे बड़ी हकीकत
सवाल मेरा देखिए, जब दूसरे वर्ग में कुछ होता है तो एक नारा बहुत ज़ोरों शोरों से लगाया जाता है, सर तन से जुदा। जब आफ्ताब की गलती होती है तो ना कोई ऐसे नारे लगाता है, ना आफ्ताब की कोई गलती बताता है वो वर्ग। आप समझ गए होंगे मैं किस वर्ग की बात कर रही हूँ। जवाब
इसीलिए उसको लव जिहाद कहते हैं। जिस दिन वो वर्ग आवाज़ उठा लेगा उस दिन लव जिहाद रहेगा नहीं। क्यों अपने उस बेटे को, आफ्ताब को, जो ये वर्ग बोलता है, क्यों उस बेटे को खुद फांसी नहीं दे देता? क्यों वो आके खड़ा होके कोर्ट में नहीं बोल देता कि इस पे कार्रवाई की जाए? क्यों वक्फ बोर्ड आके आज खड़ा होके नहीं बोल रहा? क्यों आज मौलवी आके खड़े होके नहीं बोल रहे कि इस पर कार्रवाई की जाए? ऐसे तो ये लोग सर तन से जुदा करने को तैयार है, अपने औलाद का सर तन से जुदा करके बताए, उस दिन पता चल जाएगा।
हाँ ठीक है सर, क्या नाम है?
जतिन कुमार।
जतिन कुमार।
हाँ हाँ बोल।
ये बताइए जतिन जी, श्रद्धा हत्याकांड सुना होगा आपने, क्या लग रहा है कि ये मामला कब तक ऐसे ही चलता रहेगा? आफ्ताब को पुलिस कोई सजा देगी कि नहीं?
मुझे लगता है कि ये सब ठीक नहीं है जो भी हुआ है मेरे हिसाब से। मतलब गलती तो दोनों साइड से बोल सकते हैं, लड़की का भी है लड़के का भी है। अभी हम तो नहीं बोल सकते कि प्यार में पड़ना बुरी बात है।
चलिए ठीक है, इस श्रद्धा हत्याकांड में आप कह रहे हैं लड़की की गलती थी। अभी सुर्खियों में 3 और खबरें चल रही थी, उसमें लड़की ने जब मना कर दिया कि मैं तुम्हारे साथ रिश्ते में नहीं आऊँगी तो उसको मार दिया गया, उनमें किसकी गलती थी?
अभी मैं बोल सकता हूँ कि लड़की का भी गलती, क्योंकि उसके साथ इतने इतने सालों से तो थी वो, उसे छोड़ के तो जा सकती।
मादर है और किसी की गलती नहीं है। सुन मेरी बात, आज मैं तुम्हें बता देता हूँ, ठीक है? समझ में आई?
नहीं बोला कि बस लड़की का, दोनों का गलती,
लड़की की गलती क्या, लड़की की गलती क्या, अनु तो बता दे लड़की की गलती क्या है।
लड़के का भी।
लड़के का नहीं, उसको की गलती है ये बोल।
साथ रुकने क्यों गई वो इतने साल?
अरे उसके साथ रुकने क्यों गई जब वो अपनी माँ अपनी ऐसी कराने गया था, वो है वो अपनी ऐसी कराने गया था।
गलती दोनों के, क्या क्या लड़कों के कमी है?
गलती दोनों कैसी है? अरे काटने की गलती उसकी कैसे होगी?
लड़कों की कमी है क्या?
लड़की ने काट दिया, वो लड़की ने काट दिया, नू बता, लड़की ने काट दिया।
लड़कों के बोल रहा हूँ,
काटा आज तक लड़की ने किसी ने?
लड़कों का भी कमी।
पूछो कि लड़की ने काटा आज तक किसी ने? हमारे जब मुस्लिम लड़की आती है हम काटते क्या उनको? हम शादी करके लेके आते हैं, हम काटते क्या उनको मुस्लिम लड़कियों को? हैं?
ये जो मैं बोल रहा हूँ
काटते हैं ये बता तू। प्यार से रखते हैं घर पे, प्यार से कि कोई बात नहीं मुस्लिम लड़की है तो कोई बात नहीं है, तो अपने घर की बहू है। इनकी तरह गलत काम ना करते, ऐसे करते हम, ठीक।
नहीं करते हम।
आपको लगता है कि ये श्रद्धा और आफ्ताब का मामला लव जिहाद का मामला है?
लव जिहाद का और इससे ऊपर और क्या लोगे? लव जिहाद का मामला नहीं है क्या? जब काट डाला 35 टुकड़े हो चुके हैं और इससे ऊपर और क्या लव जिहाद का लोगे? और लखनऊ वाला कांड ने देखा अभी, लखनऊ वाला लखनऊ वाला कांड नहीं देखा? ऊपर से धक्का देने वाला काम क्या? जब अगली मना कर रही है तो धक्का देने का मतलब क्या? वो लव जिहाद नहीं था क्या? है क्या? मुझे बता तो दे, तुम्हें पता भी है नहीं पता?
मुझे तो पता है, मुझे तो सब पता है, मुझे तो पता है। मैं आपसे ये पूछ रही हूँ कि आप कह रहे हैं कि ये लव जिहाद में आता है।
लव जिहाद वाला तो चला ही गया, इतनी देर कहाँ रुका वो? देख तो लो, रुका ही नहीं वो। सुनने की क्षमता भी तो रखो। अब मैं कह रहा हूँ, देख मैंने एक ही बात कही, हम लड़की लेके आते मुस्लिम, ठीक है, शादी करके लाते, अच्छे तरीके से लाते, कोर्ट की भी सबके साथ बिल्कुल इज्जत से रखते हैं, घर परिवार में सबसे मिल के रहो, कोई दिक्कत नहीं। अब इसमें ये बताओ, हमने आज तक कोई काटी या कुछ ऐसा किया हरकत नहीं की हमने।
कह रहे हैं कि फिल्म देख के आफ्ताब ने जो है लड़की के टुकड़े कर दिए।
फिल्म तो हम भी देखे, हमने तो नहीं की। आप बताओ, एक मैं लेके आया हूँ, एक मेरा भाई लेके आया हुआ, हमने तो नहीं किया आज तक। अब बहू मोमडन लड़की लेके आया हूँ, ठीक, इससे ऊपर और क्या लोगे?
क्या लेके आए हैं? लड़की लेके आए हैं। जय श्री राम। तो आपके घर में कभी ऐसा कुछ हुआ है कि नहीं हुआ?
नहीं होता, वो भी ठीक है, मैं भी ठीक हूँ, कोई दिक्कत नहीं।
कह रहे हैं कि श्रद्धा ने शादी के लिए उसको आफ्ताब को कहा।
दिक्कत है, 6 महीने पहले काट के रख दी, उन्हें शादी के लिए मना कर दिया। उस आदमी के इंसान में क्या बुत में था उसके, ये ना समझ में आई उसके। जब वो लड़की बेचारी फोन नहीं कर रही, कुछ नहीं कर रही, उसका Twitter वो चला रहा, Instagram वो चला रहा, जब ना देख रहा जवाब वो दे रहा है तो मैं तो ये तो बता दो, है का जवाब क्या होगा?
अरे मैं आपको जवाब थोड़ी दूंगी, मेरा सवाल तो सुनिए।
मेरा सवाल ये है, अब मेरा सवाल आपसे यही है, छोड़ो, जहां उसने 35 की है उसके 70 टुकड़े होने चाहिए।
तो मैं सुनिए, तो मेरे हाथ में कानून थोड़ी है,
मेरे हाथ में होता तो मैं इतनी देर लगाता ही नहीं, तुम्हारे हाथ में तो बहुत बड़ी पावर ले बैठे हो तुम तो।
मेरे हाथ में कानून थोड़ी है, मेरे हाथ में माइक है, मैं सिर्फ आप लोगों की बात सुन सकती हूँ।
माइक के हाथ में बोला करो तुम के काटो उसको।
तो मैं तो बोल नहीं, मैं देखिए सुनिए, सुन तो लीजिए, अरे सुन तो लीजिए, अरे मेरी बात तो सुन लीजिए, अरे आपसे सवाल मैं पूछ लूंगी, मेरी बात तो सुन लीजिए।
तुम मेरे सवाल, मुझसे सवाल पूछो ना, मुझसे सवाल पूछो ना, मुझसे सवाल पूछे ना।
इस माइक की पावर बहुत है, लेकिन जिनके हाथ में माइक होता है उनको बोलते हैं लोकतंत्र का चौथा स्तंभ। तो हम सुन लीजिए, तो हम अपने जुबान से इसे काटने मारने की बात नहीं कर सकते, क्योंकि हमारे हाथ में माइक है, इसकी इज्जत करनी पड़ेगी। इसकी इज्जत बहुत होती है, इसकी इज्जत बहुत होती है, इसलिए मारने काटने की बात नहीं कर सकते।
इज्जत करो, इज्जत करो, इज्जत करो। मैं तो तुम्हें भी कहता हूँ, एक हथियार लेके रखे हो, अब इन से बच के रहोगे।
हाँ हाँ, नहीं हम बच के रह लेंगे, लेकिन माइक है हाथ में उसकी।
नहीं नहीं नहीं, तुम्हें जरूरत है मेरी बहन, मेरी बहन शेरनी है।
अरे आपकी बहन शेरनी है, लेकिन हाथ में माइक है, उसकी गरिमा का सम्मान होता है।
माइक ताली बजाओ भाई।
मेरा सवाल सुनिए, मेरा सवाल ये है कि जब लड़की मना करती है तब भी उसकी हत्या कर दी जाती है, जब लड़की हाँ बोलती है तब भी हत्या कर दी जाती है। तो चाहे हाँ बोले चाहे ना बोले, आखिर हत्या ही एक समाधान है क्या?
मैंने जवाब दिया तो है। अब हम लेके आते हैं, हम लेके आते हैं, हम तो ऐसी हरकत नहीं करते ना। उनके एक चीज़ है, चीज़ क्या, मैं तो उसको किताब किताब कुछ नहीं, वो फद्दू, एकदम फद्दू घटिया चीज़ है वो, उसका नाम भी नहीं लेता मैं तो, ठीक। उसमें लिखा है ये काफिर हैं, ठीक है। यार तू ही बता ले फोन पर थोड़ी देर।
ठीक है, उसमें लिखा है काफिर। अब उस काफिर शब्द का इसको एक बार समझ में आए ना। हमारे भी एक किताब है, अब हमने बनाई है वो किताब, इनमें लिख रखा को जितना जल्दी हो उतना जल्दी काटो, हमने ये लिख दिया। अब इनका हिसाब हम इतना जल्दी करने वाले हैं, किसी ने सोची ना होगी। अब वो कहता ना वो जोगिंदर भाई सोची ना होगी, अब सोचा के दिखा देंगे, जोगिंदर वाली बात में कर दूंगा मैं। इसका इलाज हम ऐसा करेंगे समझ में भी नहीं आएगी। 35 70 और 70 70 140 140 एक एक मस्जिद में मिलेगा।
140। अच्छा एक सवाल उन,
और बताओ, चाहे मेरा फतवा जारी करे, मैं कुछ भी करे, जिसमें दम है तो आके छेड़ ले,
अच्छा अभी आपने फतवा की बात की, ये लोग इतना ही फतवा जारी करते हैं तो आफ्ताब के नाम पे फतवा क्यों नहीं जारी?
तो काट देते। सलमान खान ने भी तो मनाई थी वो मूवी, कौन सी थी, बजरंगी भाईजान, उसमें भी तो जय श्री राम जय श्री राम चिल्ला रहा था, उसका फतवा जारी क्यों नहीं हुआ? वो भी तो इंसान है, उसको छेड़ लो एक बार जाके पता चलेगा।
बाप है इनका,
अच्छा उन लड़कियों को क्या कहेंगे जो ये कहते हैं कि मेरा अब्दुल तो देखिए सबसे अलग है?
बाप है, ओए होए, मेरा उनको तो अकल देनी तो क्या है, क्या कहें भाई।
उन्हीं को तो अकल देनी है। मेरा आफ्ताब अलग है, मेरा शाहरुख अलग है।
हमारे अंदर ही एक छोटी सी गलती मानता हूँ, उस गलती को हम अब सुधारने लग गए। जब लड़की स्कूल में जाती है ना, उससे लेके और कॉलेज तक हम सुरक्षा देने लग गए अब। और जब वो पीछे देखता है ना, उसकी गर्दन उसी टाइम पकड़ लेते हैं। अब उसका इलाज हमने पूरी तरीके से सोच रखा है। अब तो नहीं कहेंगे मैं कि मेरा अब्दुल, अब पहली बात तो इनके नाम ही सॉरी इनके नाम ही अलग है, इनके नाम ही अलग है। मैं तो इनके नाम ही ना मानता, अब्दुल अब्दुल पता ना क्या क्या नाम रख रहे हैं। अम्मी जान से पूछ लो, इनकी अम्मी से, तुम्हारा बाप असली कौन था, उनसे बता तो देगी वो। है हलाला का तो नहीं है, पूछ तो लिया करो एक आधी बे।
हलाला का तो नहीं है।
ये बात तो लग ही रहा है,
लग रहा है जो आप नहीं, जो आप स्टैंड ले रहे हैं कि इनको रोक रहे हैं या श्रद्धा के लिए आवाज़ उठा रहे हैं, क्या ये आगे काम आएगा? क्या आगे कोई श्रद्धा दूसरी नहीं बनेगी?
नहीं बनेगी, हम तो बनने नहीं देंगे, हम तो बनने नहीं देंगे, नहीं बनने देंगे, चाहे अपनी जान क्यों ना देनी पड़े, लेकिन सामने वाले को मार के मरेंगे।
हाँ।
एक मारेगा तो 10 मारने की हिम्मत रखते हैं।
अच्छा ये बताइए, आफ्ताब जैसे लड़के को किस सज़ा की आप मांग करें अगर कानून के हिसाब
एक साइड में है, मेरा कानून अपनी तरीके से है, सूर्य अपनी अदालत लगाता है, 35 70 140 कर दिए, गिनती कर रखी है बस।
नहीं, लेकिन कानून को आप अपने हाथ में ना लीजिए।
कानून को मैं नहीं मानता, देखो कानून को इतना टाइम लगाओ, उसको कोर्ट में ले जाओ, वो करो ये करो, पता ना क्या क्या क्या, नार्को पार्को सब देखो। मैंने तो अपना कानून देख रखा, मैंने तो बस काटना है, वो नहीं सरकार तो जिस टाइम करेगी कर लेगी, लेकिन मैं अपने तरीके से काम करूँगा।
अच्छा एक महत्वपूर्ण सवाल, लव जिहाद बढ़ने का कारण क्या मानते हैं?
लव जिहाद बढ़ने का कारण एक ही है, अब मैं लड़कियों के बारे में कुछ कह नहीं सकता क्योंकि सारी बहनें अपनी ही हैं, ठीक, उनका दिमाग थोड़ा हिल जाता है, लेकिन उनका दिमाग ही आगे से हिलना बंद हो जाएगा। क्यों? सुरक्षा उनको घर से लेकर कॉलेज तक, स्कूल से लेकर घर तक की मिलेगी जब, तो उनका दिमाग हिलने का नहीं। क्यों है जो है ना, वे जैसे वे घूमते हैं, जाके बंठन के जाते हैं, उनका बंठना सब निकालूंगा अब, सब जमा बिल्कुल ऐसे पकड़ के और ऐसे घेर लूंगा।
तो इसकी जरूरत आपको लग रही है कि अब इसकी जरूरत आ गई है?
बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। पूरी टीम, मैं अपनी बहनों के लिए कुछ भी करने के लिए तैयार हूँ, हिंदुत्व के लिए मैं अपने लिए कुछ भी करने के लिए तैयार हूँ। ठीक, अपना हिंदू जिंदाबाद है और जिंदाबाद रहेगा।
जिंदाबाद रहेगा। एक बार जोर से बोलिए।
जय श्री राम।
सर आपसे पूछना चाहूंगी, अभी इन भैया ने बड़े गुस्से में बोला कि लव जिहाद जो है अब रुक जाएगा, लग रहा है आपको कि आप लोगों की आवाज़ उठाने से लव जिहाद रुकेगा?
हाँ, लव जिहाद हमारी आवाज़ उठाने से रुक सकता है, क्योंकि हमारी जो बहनें हैं ना, वो खासकर उनके जो अट्रैक्शन है ना एक टाइप का वो होता है। लेकिन जब गार्जियन उनको समझाएंगे, इस बात की जानकारी देंगे कि जो मोमडन है उनसे दूर रहना है, तो शायद लव जिहाद मेरे हिसाब से रुक सकता है। लेकिन जो डिसमेंटलिटी होती है या फिर माता पिता के संस्कार नहीं हो पाते, उस चक्कर में होता है। हम कहते हैं ना शादी करो, लव मैरिज करो, लिव इन में रहो, लेकिन हिंदुओं के साथ रहो ना। आपके समाज में कोई कमी है क्या? पूरा हिंदू राष्ट्र है, सब श्री राम की सेना है, कैसे हो जाएगा लव जिहाद? लेकिन कमी किसकी? गार्जियन की कमी मानी जाएगी। 6 महीने से वही बंदा सब कुछ कर रहा है बराबर, मतलब सोशल साइट चला रहा है, लेकिन किसी को कुछ पता नहीं है और सब क्या सोच रहे हैं अभी वो जिंदा, उसके पापा को नहीं पता है।
जी।
अब 6 महीने बाद केस रीओपन हो रहा है या कुछ भी हो रहा है, तो क्या समझेंगे इसका?
अच्छा, ये मानसिकता आपको क्या लगता है, जैसे आफ्ताब हो गए, अब्दुल हो गए, ऐसे तमाम जितने भी लड़के हैं जो लड़कियों की हत्या कर देते हैं, उनकी मानसिकता ये कहाँ से बनती है कि लड़की को मार दो, जिंदा जला दो, काट दो, कहाँ से सोच आती?
ये गार्जियन की कमी है ना। ये मानसिकता ये है जला देने, काट देने, क्योंकि वो समाज में उसको स्वीकार नहीं कर सकते। उनमें स्वीकार करने की क्षमता नहीं है।
क्षमता नहीं।
हाँ, स्वीकार करने की उन लोगों में क्षमता नहीं है, उनको यूज़ करना आता है बस। और जिस दिन ऐसे लोग हमने पकड़ लिए तो जय श्री राम का नारा ही दिखाएंगे उनको क्या होता है।
हाँ, जय श्री राम का नारा दिखाएंगे।
हाँ।
चलिए ठीक है, श्रद्धा को इंसाफ मिलेगा या नहीं?
श्रद्धा को इंसाफ मिलेगा, क्यों नहीं मिलेगा? हमारी सरकार जो इस समय भारतीय जनता पार्टी बैठी है, मोदी जी बैठे हैं, योगी जी बैठे हैं, उन पर हम प्रेशर बनाएंगे कि कोर्ट के ऊपर प्रेशर बनाएंगे, जल्द से जल्द इसके ऊपर वो आए, और उसके अगर 35 हुए हैं तो इसके 70 तो कम से कम कर ही दे टुकड़े, इंसाफ वो होगा।
हाँ, खरीद। हाँ
अगर कहें उसको फांसी पर चढ़ा जाए, उससे भी तसल्ली नहीं मिलेगी हमारे को। तो उसके लिए कानून ऐसा सख्त बनना चाहिए कि कोई भी जिहादी सोच वाला बंदा दोबारा इस तरह की हरकत करने की कोशिश ना करे, कोशिश ही ना करे।
हाँ, कोशिश ना करे। अच्छा एक सवाल देखिए, हाँ सोच तभी खत्म होगी।
कानून सख्त होगा तभी ये सोच खत्म होगी।
अच्छा देखिए, चाहे लड़की हाँ बोले चाहे ना बोले, मृत्यु दोनों केसेस में होती है। इसको कैसे सुधारा जाए कि हाँ बोल रही है तब भी मर रही है, ना बोल रही है तब भी मर रही है?
थोड़ा सा एक ना अट्रैक्शन होता है किसी की तरफ में, तो उस अट्रैक्शन के चक्कर में ये लोग, लड़कियां बेचारी फंस जाती हैं।
हाँ,
अब हर इंसान तो अवेयर है नहीं, इसके लिए कुछ अवेयरनेस प्रोग्राम हो जिसकी वजह से अब आज की डेट में ये शहरी लोग तो फिर भी श्रद्धा को इंपॉर्टेंस दे रहे हैं, उसकी न्यूज़ को इतना सीरियस ले रहे हैं। क्या गांव देहात आउटर साइड में इस बात को मुद्दा उठ रहा है? वहाँ पर नहीं उठेगा। तो इस तरह के मुद्दे वहाँ तक लोगों तक पहुँचे, लोगों को बताया जाए कि इस तरह का एक संगठन चल रहा है देश के अंदर जो जिहादी सोच का है, जिनका टारगेट होती है हिंदू गरीब लड़कियां या पढ़ी लिखी लड़कियां, उन सबको टारगेट किया जाता है। इस सोच वाले लोगों को पकड़ना है।
अच्छा, आपकी तरफ से आपने कोई प्रतिक्रिया की जब श्रद्धा की खबर आपको पता चली? कहीं सोशल मीडिया पे आपने लिखा कि आफ्ताब को सज़ा मिलनी चाहिए, कोई कैंडल लेकर आप घर से निकले या नहीं?
मैडम जी, अभी कुछ दिन पहले ही हमने एक कैंपेन यहाँ चलाया था। उसमें हमने अपने भाइयों को बताया था कि भाई अपनी फैमिलियों को भी जाके उनसे शर्म ना करें, उनके साथ क्लियर बात करें और अपनी बहन बेटियों के लिए उनको बताएं कि भाई इस तरह का माहौल मार्केट में चल रहा है तो बच के रहे, किसी भी इंसान पे भरोसा ना करें, इवन कि आपका जो कैमरा मैन है उस पर भी भरोसा ना करें आप, ठीक है?
ये आप कह रहे हैं कैमरामैन पे भरोसा ना करें।
मतलब कहने का है पहले आप उसको देख ले कि वाकई में वो हिंदू है या खाली कलावा पहन के वो आपके साथ कैमरा लेके घूम रहा है।
जी जी, नहीं मैं तो बहुत टाइम से हूँ, मुझे पता है कि हिंदू ही है।
हाँ, क्या आप भी तो कहने का मतलब है इस तरह का, क्योंकि ये ज़रूरी नहीं है कि कोई टीका लगाने वाला ही आपका वेल विशर है।
जी, मतलब आप ये कह रहे हैं कि जांच लें, परख लें, उसके बाद जो है बात किया जाए। चलिए वहीं चले जाते हैं। भैया क्या लग रहा है, लव जिहाद का मामला बहुत बढ़ रहा है, कैसे रोक लगेगी?
जब तक इन लोगों को उल्टा नहीं टांगा जाएगा ना जेल में, तब तक इसके ऊपर लगाम नहीं लगेगी।
हाँ, लगाम नहीं लगेगी,
लव जिहाद तो ये है, वो सबको दिख रहा है। अभी भी लखनऊ से एक खबर आई है, एक लोंडा था, वो एक लड़की को 4 मंजिल से गिरा के और फरार चल रहा था, और पुलिस उसके घर में गई तो उसके माँ बाप भी फरार चल रहे थे।
नीचे गिरा दिया।
आज वो उस लड़के के पैर में गोली मारी है, तब जाके आज उसको पकड़ लिया गया है।
तो मतलब माँ बाप की मिली भगत के साथ ये चीजें होती हैं, आप ये कहना चाह रहे हैं?
अब माँ बाप भी बेचारे डर जाते हैं, पता नहीं माँ बाप ने सिखा के भेजा था या क्या हुआ। जब भी कोई कांड होता है भाई, माँ बाप की तो हवा खराब होती होती है, और खास करके यूपी में, वहाँ पे पता है भैया घर से निकल लो नहीं तो बुलडोजर आ जाएगा।
हाँ, लेकिन माँ बाप की हालत खराब क्यों होती है? जब बेटा गलती कर रहा है, जब एक लड़की की 35 टुकड़े कर दिए तो माँ बाप को तो खुद ले जाना चाहिए।
देखिए मैं बताता हूँ, माँ बाप की हवा खराब इसलिए होती है, अगर माँ बाप दिल्ली के रहने वाले होते या किसी और स्टेट के होते तो हवा खराब ना होती। वो यूपी का मामला है ना, और यूपी में बुलडोजर हमेशा तैयार रहता, दिन हो या रात हो।
तैयार रहता।
बुलडोजर की सर्विस 24 our available रहती है वहाँ।
हाँ, अच्छा, क्या
बाबा जी ने ये बोल रखा कि भैया पुलिस और बुलडोजर दो चीज़ तो हमेशा तैयार रहनी चाहिए। और जब तक अभी मैं कुछ दिन पहले अभी न्यूज़ देख रहा था मैं परसों तरसों, वो लड़का जेल में ऐसा सो रहा था जैसे घर के डबल बेड पर सो रहा हो ना, जबकि ऐसे ऐसे लड़के को तो सोने नहीं देना चाहिए था।
सजा की क्या मांग कर रहे हैं, क्या सजा आप चाह रहे हैं?
मैं तो फांसी की मांग कर रहा हूँ, और फांसी का फैसला जब भी आएगा, फांसी का फैसला चाहे 2 साल में आए, 4 साल में आए, 5 साल में आए, कभी भी आए, उसको उल्टा टांग के रखो, खिलाओ पिलाओ।
खिलाओ पिलाओ और उसको उल्टा टांगो, धरती पे पैर मत रखने दो, उल्टा पैर मत रखने दो, उल्टा टांग के रखो।
पैर मत रखने,
वो खुद कोर्ट में जाके सजाई मौत मांगेगा, खुद मांगेगा। कुछ मत करो, ना मारो ना पीटो, कुछ मत करो, उसको अच्छे से अच्छा खिलाओ पिलाओ और उल्टा टांग के रखो, पैर नीचे सर ऊपर। और अगर जैसे सोए, एक फिल्म अरे सुनो ना, हाँ हाँ, पैर ऊपर सिर नीचे। और अगर वो ज़्यादा 3-5 करे तो फिर उठाओ डंडा और उसका पिछवाड़ा लाल कर दो।
हाँ लाल कर दो। ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद। दिल्ली की जनता थी हमारे साथ जिन्होंने श्रद्धा हत्याकांड पे जो है अपनी राय रखी। गुस्सा आपने देखा होगा। वहीं कुछ ऐसे लोग हमें मिले कि जिनको ये लव जिहाद नहीं लगता और कुछ युवा भी ऐसे मिले जिनको हंसी आ रही है। मुझे शर्म आती है कि मैंने ऐसे लोगों पे माइक लगाया जिनको ऐसे संगीन मामलों पर हंसी आती है जवाब देने में। आपको क्या लगता है कि श्रद्धा को कब तक इंसाफ मिल जाएगा? जो भी लगता है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। बहरहाल ऐसे ही the newspaper और मेरा पूर्वा चौधरी के साथ बने रहें। जय हिंद।